आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत जो महिलाओं को फ्री में गैस के कनेक्शन दिए जा रहे हैं उसके लिए आप ऑनलाइन फॉर्म कैसे भर पाओगे। ठीक, तो ये फॉर्म आप घर बैठे जो है अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि अभी हम उज्ज्वला योजना की वेबसाइट पे ही हैं और यहाँ पे जो भी गैस एजेंसी आपके नज़दीक में है आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। जैसे अगर आप इंडियन के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो क्लिक here to apply का ऑप्शन दिया है, इसके ऊपर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके घर के नज़दीक में भारत गैस है तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर एचपी गैस है तो उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हो। तो जो भी कंपनी की गैस आपके नज़दीक में है आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक, अप्लाई करने का क्या प्रोसेस है पूरा फॉर्म आपको यहाँ पे हम फिल करके दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो थोड़ा सा लंबी होगी लेकिन पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। हालांकि इससे पहले मैंने इंडियन गैस का अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस एक वीडियो मैंने बताया था, लेकिन उसमें कुछ त्रुटियां रह गई थी जिसकी वजह से वीडियो मुझे दोबारा बनानी पड़ रही है। तो अब जो है इस वीडियो को ही देख के अपने फॉर्म को फिलअप करिएगा। बाकी जिनकी यानी कि जिनके फॉर्म में त्रुटि हो गई है वो अपनी गैस एजेंसी से जाके बाद में उसमें जो है सुधार करवा सकते हैं। ठीक, लेकिन एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा कि आप अगर उज्ज्वला योजना के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि इसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं उज्ज्वला योजना का फॉर्म भरने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, क्या शर्तें रखी गई हैं, उसकी जानकारी इस वीडियो मिल जाएगी। तो इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इस वीडियो को देख के पता कर सकते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे और किसे किसे जो है उज्ज्वला योजना के तहत फ्री में गैस का कनेक्शन दिया जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हम आपको शुरू से पूरा प्रोसेस बताते हैं। सबसे पहले हम यहाँ से सारा कुछ कट कर देते हैं जिससे कि आपको समझने में दिक्कत ना हो। ठीक, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने शुरू से पूरा प्रोसेस आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर में गूगल खोलना है। सर्च बार में आपको टाइप कर देना है उज्ज्वला योजना। ठीक, जैसे आप उज्ज्वला योजना लिख के सर्च कराएंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज खुल के आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं जो फर्स्ट नंबर पे वेबसाइट दी गई है PMUY करके दिया है, होम करके, आपको क्या करना है इसी के ऊपर जो है आपको क्लिक कर देना है। ठीक, तो मैं क्या करता हूँ इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की जो वेबसाइट है यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2.0, ये वेबसाइट आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगी। तो इस वीडियो को बिल्कुल सही से देखिएगा, पूरा प्रोसेस हम आपको फॉर्म फिलअप करके यहाँ पे दिखाने वाले हैं। ठीक, अब यहाँ पे आने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे दिया है apply for new Ujjwala 2.0 connection, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जिसके बारे में यहाँ पे देखेंगे तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में दिया गया है कि उज्ज्वला योजना के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, तो इसे आप जो है पढ़ सकते हैं। डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगेंगे इसकी भी जानकारी यहाँ पे जो है दी गई है। ठीक, अप्लाई करने के लिए यहाँ पे दिया गया है click here to apply for new Ujjwala 2.0 connection, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में ये वाला पेज आपके सामने फिर से आ जाएगा जहां से कि मैंने आपको दिखाया था अप्लाई करना है। ठीक, तो यहाँ पे जिस भी यानी कंपनी की गैस के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसके सामने क्लिक here to apply के ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक, तो यहाँ पे एचपी गैस के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। अगर आप एचपी का यानी कि अप्लाई करना चाहते हैं तो उसको अप्लाई कर सकते हैं। भारत गैस पे अभी मैंने नहीं बनाया है, हालांकि इसके ऊपर भी हम बना देंगे। इस वीडियो में हम आपको इंडियन के ऊपर बताएंगे कि इंडियन के लिए आपको कैसे अप्लाई करना है। तो क्लिक here to apply के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ठीक, तो यहाँ पे देख सकते हैं कस्टमर लॉगिन यानी कस्टमर लॉगिन का ऑप्शन दिया गया है, जहाँ पर कि आपको अपने मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी से लॉगिन करना होगा। लेकिन यहाँ पे जैसे आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो सबसे पहले आपको एक Registration करना होगा, जिसके लिए यहाँ पे रजिस्टर नाउ के ऊपर क्लिक करना है। ठीक, जैसे आप रजिस्टर नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नाम डाल देना है, जो भी आपका नाम है। यहाँ पे आपको अपना लास्ट नेम डाल देना है। ठीक, उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। और यहाँ पे अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो डाल सकते हैं, अन्यथा ये ऑप्शनल है, इसे खाली छोड़ दीजिएगा। ठीक, उसके बाद में यहाँ पे I am not robot के सामने टिक मार्क लगाइएगा, प्रोसीड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पे एक चार अंक की ओटीपी जाएगी, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल देना है। तो यहाँ पे मैं उस ओटीपी को जो है डाल दे रहा हूँ और डालने के बाद में नीचे वेरीफाई का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ठीक, जैसे आप वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद में यहाँ पे एक पासवर्ड आपको बनाना होगा। ठीक, पासवर्ड में देख सकते हैं किस तरह से बनाना है। छः कैरेक्टर का आपका पासवर्ड होगा, जिसमें कि आप अपना नाम ऐड कर सकते हैं, कोई स्पेशल कैरेक्टर वन टू थ्री करके कुछ बना सकते हैं। ठीक, तो यहाँ पे मैं एक पासवर्ड जो है बना ले रहा हूँ। ठीक, तो यहाँ पे मैं एक पासवर्ड जो है बना लेता हूँ। पासवर्ड मैंने बना लिया। पासवर्ड का एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे वीडियो एडिट करते समय बता दूंगा किस प्रकार से आपको पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड बहुत ही ईजी है, सिंपल सा आप अपना नाम लिखिए, एट the rate वगैरह कुछ भी लगाइए, कोई स्पेशल कैरेक्टर लगाइए। उसके बाद में आपको वन टू थ्री करके या फिर अपनी डेट ऑफ बर्थ का ईयर वगैरह कुछ भी लिख के जो है बना सकते हैं। ठीक, हम सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं। ठीक, जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे आपका पासवर्ड बन जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं लिख के आ गया सक्सेस। अब आपको क्या करना है, please click here to login के ऊपर क्लिक कर देना है और जिसके बाद में आपको अपनी उसी मोबाइल नंबर और पासवर्ड से यहाँ पे लॉगिन करना होगा। ठीक, तो अब उसी मोबाइल नंबर को आपको यहाँ पे डाल देना है और डालने के बाद में कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में अब लिखा है इंटर योर पासवर्ड, जो पासवर्ड अभी आपने बनाया उसी पासवर्ड को आपको यहाँ पे डाल देना है। ठीक, डालने के बाद में I am not robot के ऊपर यहाँ पे चेक मार्क यानी चेक बॉक्स में टिक मार्क लगाना है, सबमिट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ठीक, अब यहाँ पे आने के बाद में आपको क्या करना है, अभी देख सकते हैं ओवरव्यू के ऊपर है, आपको यहाँ पे इसे क्लिक कर देना है एलपीजी के ऊपर। ठीक, जैसे आप एलपीजी के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने ये ऑप्शन आएगा apply for new connection submit KYC. यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है apply for new connection submit KYC, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये पेज आएगा। अब यहाँ पे ऑनलाइन केवाईसी, नीचे लिखा है उज्ज्वला स्कीम, उसके नीचे लिखा है जनरल स्कीम। तो यहाँ पे आपको फ्री वाला गैस कनेक्शन चाहिए तो इसलिए उज्ज्वला पे ही टिक रहने देना है। सिंपल सा सबमिट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ठीक, जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे, अब जिसके भी नाम से आपको कनेक्शन लेना है उसका आपको यहाँ पे आधार नंबर डालना होगा। ठीक, लेकिन एक चीज़ मैं आपको फिर से क्लियर कर देता हूँ कि उज्ज्वला योजना के तहत केवल महिलाओं को ही गैस का कनेक्शन दिया जाता है और ऐसी महिला जिसकी उम्र अट्ठारह वर्ष हो या फिर उससे ऊपर हो, ठीक, उसी के उसी के नाम से जो है आप गैस कनेक्शन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, तो यहाँ पे मैं जो है आधार नंबर डाल दे रहा हूँ। आधार नंबर डालने के बाद में आपको नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जिसके बाद में जो भी यानी कि कैंडिडेट का आप आधार नंबर डाले हैं उसके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक छांक की ओटीपी जाएगी। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे क्या करना है, डाल देना है। ठीक, तो मैं उस ओटीपी को डाल देता हूँ। डालने के बाद में वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देना है। आधार कार्ड से उसकी जो डिटेल है यहाँ पे अधिकतर जो डिटेल है आधार कार्ड से ले ली जाएगी। तो यहाँ पे मैं और भी आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा जो कि फॉर्म भरते समय लोगों के साथ दिक्कत हो रही है, उनका जो है कन्फ्यूजन यहाँ पे ख़त्म कर दूंगा। ठीक, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका फोटो वगैरह आधार कार्ड से ही ले लेगा। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको आ जाना है मैरिटल स्टेटस में, यानी कि अगर आप विवाहित हैं तो आप क्या, क्या करना है, मैरिड के ऊपर क्लिक कर देना है। सिंगल है, विवाहित नहीं है तो सिंगल के ऊपर क्लिक कर देना है, यानी कि जैसे कोई फीमेल है अभी शादी नहीं हुई है तो आपको सिंगल के ऊपर क्लिक करना है। ठीक, उसके बाद में विधवा है तो विधवा के ऊपर क्लिक करना है। तो जो भी यहाँ पे जो भी आपकी जिस भी कैटेगरी में आते हैं सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैरिड है, मैरिड के ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। ठीक, उसके बाद में नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपका एड्रेस वगैरह सारा कुछ दिया गया है और यहाँ पे दिया है where do you want cylinder to be delivered. आप जहाँ पे आप चाहते हो सिलेंडर डिलीवर करने के लिए, जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पे दिया गया है। अगर उसमें चेंजिंग करना चाहते हो तो अदर एड्रेस के ऊपर क्लिक करके दूसरा एड्रेस भी जो है यहाँ पे डाल सकते हो। फिलहाल यहाँ पे हम आधार ही रहने देते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कर लीजिएगा। ठीक, उसके बाद में एड्रेस टाइप के ऊपर क्लिक करना, यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, पहला है रूरल, दूसरा है अर्बन। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो रूरल के ऊपर क्लिक करेंगे, अगर आप नगरीय क्षेत्र से हैं तो अर्बन के ऊपर क्लिक करेंगे। फिलहाल ग्रामीण का है तो मैं रूरल के ऊपर क्लिक करता हूं। ठीक, जिसके बाद में यहाँ पे सब डिस्ट्रिक्ट और विलेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे काफ़ी लोगों के साथ जो है दिक्कत हो रही है। दिक्कत ये हो रही है कि लोग यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं लेकिन सेलेक्ट करने के बाद उनके विलेज का नाम यहाँ पे शो नहीं होता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सेलेक्ट सब डिस्ट्रिक्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने सब डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करना है। अगर आपके सब डिस्ट्रिक्ट में जो है आपका जो है नहीं दिख रहा है विलेज, तो उस केस में आप अपने आसपास के जो भी सब डिस्ट्रिक्ट हैं आप उससे सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद में चेक कर लीजिए, उसमें आपका विलेज का नाम मिल जाएगा। ठीक, तो क्या है ये लोग लिस्टिंग करने में थोड़ा सा गड़बड़ी हो सकता है कर दिए हैं, क्योंकि मेरे साथ भी ये दिक्कत हुई है। तो यहाँ पर जो है जो मेरा सब डिस्ट्रिक्ट है उसमें मेरे विलेज का नाम नहीं, दूसरे सब डिस्ट्रिक्ट में है, तो उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, तो यहाँ पे मैं जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ सबसे पहले सब डिस्ट्रिक्ट का नाम। ठीक, जैसे आप सब डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे सेलेक्ट विलेज का नाम आ जाएगा। ठीक, सेलेक्ट विलेज का नाम आएगा। यहाँ पे जैसे बहुत ज़्यादा नाम है अगर, तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपने गांव का नाम यहाँ पे टाइप कर देना है। ठीक, तो टाइप करेंगे तो अगर यहाँ पे आ जा रहा है तो ऐसे सेलेक्ट कर लेना है। ठीक, किसी दूसरे सब डिस्ट्रिक्ट में है तब भी आप सेलेक्ट कर लीजिए। अगर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे चेंज का ऑप्शन है, चेंज कर सकते हैं। ठीक, अब यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर का नाम सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रीब्यूटर का मतलब गैस एजेंसी का नाम, जिस भी गैस एजेंसी से आप अपने कनेक्शन को लेना चाहते हैं। ठीक, तो यहाँ पे हम सेलेक्ट डिस्ट्रीब्यूटर के ऊपर क्लिक करते हैं। अब आपके जो भी सब डिस्ट्रिक्ट आपने सेलेक्ट किया उसके अंडर में जितने भी यानी कि इंडियन के डिस्ट्रीब्यूटर होंगे सभी की लिस्ट आ जाएगी, जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसे यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, ठीक। सेलेक्ट करने के बाद में सेलेक्ट दी प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पे आपको स्कीम टाइप में क्लिक करना है, सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम, ठीक। उसके बाद में यहाँ पे स्कीम में सेलेक्ट करना है आपको उज्ज्वला एक्सटेंडेड, ठीक। उसके बाद में सब यानी कि स्कीम सब टाइप में आपको सेलेक्ट करना है उज्ज्वला टू, ठीक। उसके बाद में नीचे दो ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप अपने ज़रूरत के हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। अगर आपको 14 किलो 200 ग्राम वाला सिलेंडर चाहिए तो आप फर्स्ट ऑप्शन पे चूज करेंगे। अगर आपको छोटा सिलेंडर चाहिए उज्ज्वला का जो पाँच के जी का सिलेंडर है तो आप इसके ऊपर चेक कर सकते हैं, ठीक। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से, वैसे मैक्सिमम जो है चौदह किलो दो सौ के जी वाला जो बड़ा वाला सिलेंडर है वही सब लेते हैं। तो मैं इसी के ऊपर क्लिक करता हूँ, सबमिट के ऊपर क्लिक करना है, ठीक। अब इतना करने के बाद में नीचे फैमिली का डिटेल आपको डालना है और यहाँ पे नीचे लिखा है कि फैमिली यानी कि count include family members who is age is eighteen or more, यानी कि जिसकी भी उम्र 18 साल या फिर इससे ऊपर है उन्हीं का नाम आपको डालना है। अब नाम कहाँ से डालना है, तो जो आपका जो है राशन कार्ड है, राशन कार्ड में देख लीजिए जितने भी सदस्य हैं उसमें से जितने सदस्य की एज जो है 18 साल प्लस है उनका यानी कि यहाँ पे काउंट करके यहाँ पे संख्या डाल देनी है, ठीक। और साथ में इंक्लूडिंग सेल्फ, जिसके नाम से आवेदन कर रहे हैं उसको भी यहाँ पे जोड़ा जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे दो डाल दे रहा हूँ, ठीक। मान लीजिए आपके राशन कार्ड में जो भी आवेदक है उसके अलावा जो है दो और हैं जिनकी उम्र अट्ठारह साल है, तो यहाँ पे आपको जो है तीन डालना है, ठीक। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाने के लिए दो डाल दिया हूँ, आपके जितने भी हैं वहाँ पे डाल देना, अट्ठारह साल या फिर उससे ऊपर उम्र होनी चाहिए, ठीक। अब इतना भरने के बाद में आपको नीचे सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है, जिसके बाद में आपका फॉर्म जो है नेक्स्ट स्टेप पे पहुंच जाएगा। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि फॉर्म जो है पांच स्टेप में कंप्लीट होगा। तो पहला स्टेप देख सकते हैं कंप्लीट हो चुका है, ग्रीन हो चुका है। दूसरे में रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट में आ गए। अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट में सबसे पहले बैंक की डिटेल डालना है, ठीक। तो यहाँ पे सबसे पहले आईएफएससी कोड डालना है। ये आईएफएससी कोड आपके बैंक के पासबुक में मिल जाएगा, तो यहाँ पे हम डाल देते हैं IFSC code. I F I F S C code जैसे डालोगे और साइड में क्लिक करोगे ना, तो यहाँ पे आपके बैंक का नाम और साथ ही आपका ब्रांच का नाम यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। उसके बाद में यहाँ पे जिसके भी नाम से बैंक अकाउंट है उसका जो पासबुक में जो नाम है उस नाम को यहाँ पे जो है डाल देना है, ठीक। तो मैं उस नाम को डाल दे रहा हूँ। डालने के बाद में यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर आपको डाल देना है, तो मैं बैंक अकाउंट नंबर डाल दे रहा हूँ, ठीक। बैंक अकाउंट नंबर डालने के बाद में अकाउंट टाइप के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे, वो बैंक अकाउंट करंट अकाउंट है या फिर सेविंग अकाउंट। करंट का मतलब चालू अकाउंट, चालू खाता है या फिर बचत खाता, इसे यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक। उसके बाद में अब नीचे आना है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है, ठीक। यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले प्लीज सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको राशन कार्ड को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक। राशन कार्ड सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर में आपको अपना राशन कार्ड नंबर जो है डाल देना है, तो मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ, ठीक।
राशन कार्ड नंबर डालिए, ऐड अटैचमेंट के ऊपर क्लिक करिए और आपने जहां पर भी राशन कार्ड को रखा है आपको क्या करना है, राशन कार्ड को सेलेक्ट कर लेना है उसकी फाइल को और ओपन के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक, तो यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा कि जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे वो पीएनजी में होना चाहिए या फिर जेपीजी में होना चाहिए, जी आई जी I F में हो या फिर पीडीएफ में हो, और उसका जो साइज़ है 512 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो मैं सेलेक्ट कर लिया, ओपन के ऊपर क्लिक करता हूँ। ठीक, थोड़ा सा आप वेट करेंगे तो यहाँ पे सेव का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक, जिसके बाद में आपका डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पे आ जाएगा देखने के लिए। उसके बाद में यहाँ पे इशू स्टेट में अपने स्टेट का नाम, यहाँ पे आपका स्टेट का नाम अपने आप ही आ जाएगा। और यहाँ पे डेट ऑफ इशू पे यहाँ पे जब भी आपका राशन कार्ड जो है जारी हुआ था उसकी डेट यहाँ पे मेंशन करेंगे। ठीक, उसके बाद में यहाँ पे इशू अथॉरिटी में आपको टाइप कर देना है एन एफ एस ए। ठीक, एन एफ एस ए, तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ एन एफ एस ए। ठीक, उसके बाद में क्या करना है, नीचे ऐड डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक करना है, तो जो आपका राशन कार्ड है यहाँ पे ऐड हो जाएगा। ठीक, यहाँ पे कोई त्रुटि होती है तो रिमूव के ऊपर क्लिक करके इसे हटा भी सकते हैं। ठीक, अब यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट और भी आपको अपलोड करना होगा। फिलहाल हम उत्तर प्रदेश से हैं तो हमारे डिस्ट्रिक्ट में ये डॉक्यूमेंट ये भी अपलोड करना कंपलसरी है। ठीक, जो कि 14 पॉइंट एक्सक्लूजन डिक्लेरेशन फॉर्म होता है, इसे भी हमें अपलोड करना जो है ज़रूरी है। बाकी किसी आप अदर स्टेट से हुए हैं तो शायद हो सकता है कि आपको ना भी अपलोड करना पड़े, तो ये एरिया के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कहाँ से अप्लाई कर रहे हैं। तो अगर आपके में आ रहा है ऑप्शन अपलोड करने का तो आपको अपलोड करना है, नहीं आ रहा है तो आपको इस डॉक्यूमेंट को नहीं अपलोड करना है। ठीक, तो ये सबसे पहले हम आपको बता दें कि 14 पॉइंट एक्सक्लूजन डिक्लेरेशन फॉर्म क्या है। ठीक, तो यहाँ पे देख सकते हैं इस फॉर्म को मैंने डाउनलोड करके रखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक, तो यहाँ पे कुछ जो है यहाँ पे देख सकते हैं पॉइंट दिए गए हैं, 14 पॉइंट दिए गए हैं, और इसे जो है आपको कहाँ से वेरीफाई करवाना होगा, आपको अपने डिस्ट्रीब्यूटर से जो है जाके, आपको अपने गैस एजेंसी वाले से जाके जो है वेरीफाई करवाना होगा। इसमें भरना कैसे है, नेम ऑफ द एप्लीकेंट में जिसके नाम से आप आवेदन कर रहे हैं उसका नाम डालेंगे, उसका आधार संख्या यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद में यहाँ पे डीआर एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर में यहाँ पे उसका नाम डालेंगे, आवेदक का नाम, उसके बाद में उसके पिता का नाम या फिर मैरिड है तो उसके पति का नाम डालेंगे, एज डालेंगे। ठीक, उसके बाद नीचे जाएंगे तो यहाँ पे उसका नाम डालेंगे, उसका सिग्नेचर करवाएंगे, डेट डालेंगे और प्लेस का नाम डालेंगे। आप प्लेस का नाम में उसका भी नाम डाल सकते हैं, उसके यानी कि गांव का नाम डाल सकते हैं, या फिर जो है जहाँ पे एजेंसी है वहाँ का भी नाम डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद नीचे लिखा है सर्टिफिकेशन बाय डिस्ट्रीब्यूटर, यहाँ पे जो जिस भी गैस एजेंसी से आप कनेक्शन लेना चाह रहे हैं वहाँ के डिस्ट्रीब्यूटर से सील और सिग्नेचर करवाना होगा, यानी कि मुहर और साइन यहाँ पे करवाना होगा। तो ये डॉक्यूमेंट है जो कि 14 पॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म बोलते हैं। इस फॉर्म को आप डिस्क्रिप्शन से जो है डाउनलोड करके प्रिंट करवा लीजिएगा। ठीक, अब इसे अपलोड कैसे करना है, अपलोड करने के लिए यहाँ पे सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है, 14 पॉइंट यहाँ पे जो दिया इसको सेलेक्ट करना है। ठीक, और अगर इसे अपलोड नहीं करते हैं तो यह आगे जो है फॉर्म नहीं बढ़ेगा। ठीक, तो हो सकता है आपके एरिया में अपलोड करना पड़े, हो सकता है आपको ना भी अपलोड करना पड़े, डिपेंड करता है आपके एरिया के ऊपर। ठीक, यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर में अगर गैस एजेंसी से डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के बाद में आपको कोई डॉक्यूमेंट नंबर दिया जाता है तो आपको उस डॉक्यूमेंट नंबर को आपको यहाँ पे डाल देना है। अगर कुछ भी नहीं दिया जाता है सिंपल से आपको यहाँ पे टाइप कर देना है एन ए, ठीक। ऐड अटैचमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे और उस फाइल को जो है आपको सेलेक्ट कर लेना है जहां पर भी आपने रखा है। तो मैं सेलेक्ट करता हूं, ओपन के ऊपर क्लिक करता हूं, यहाँ पे सेव का ऑप्शन मिलेगा, सेव के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक। सेव के ऊपर क्लिक करने के बाद डॉक्यूमेंट यहाँ पे आपका हो आ जाएगा और ऐड डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं दो डॉक्यूमेंट जो है अपलोड करने थे, दोनों डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं। नीचे जाना है, सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। उसके बाद में आपका फॉर्म पहुंच जाएगा तीसरे नंबर पॉइंट पे। यहाँ पे देख सकते हैं तीसरे नंबर पे आप आ चुके हैं। अब योर डिटेल्स में आपकी डिटेल जिस यानी कि जिसके नाम से आप कनेक्शन कर रहे हैं उसकी डिटेल यहाँ पे दी गई है। और नीचे यहाँ पे आएंगे तो कैटेगरी में उसकी कैटेगरी सेलेक्ट करना होगा कि वो यानी कि जो है किस कैटेगरी में आता है। जनरल में आता है तो जनरल के ऊपर क्लिक करेंगे। एमबीसी एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास यानी कि जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग में आते हैं अगर उसमें आते हैं तो इसको आपको सेलेक्ट करना है, ठीक। या फिर जो है क्रिश्चियन मुस्लिम जो भी यानी कि कैटेगरी में आते हैं उसे सेलेक्ट करना है। तो ये बहरहाल ओबीसी में आते हैं यानी कि अदर बैकवर्ड क्लास में, तो इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं, ठीक। बाकी नीचे एससी एसटी का भी ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद में ऐड फैमिली मेंबर, यहाँ पे आपको फैमिली मेंबर को ऐड करना होगा। तो जितने भी सदस्य अभी आपने आगे फॉर्म भरते समय जो 18 साल से ऊपर वाले सदस्य थे, जितने भी वहाँ पे नंबर आपने डाले हैं उन सभी सदस्यों को यहाँ पे ऐड करना होगा, जिसके साथ में यहाँ पे उनका आधार कार्ड भी आपको अपलोड करना होगा, ठीक। तो यहाँ पे सबसे पहले उनका जो है फर्स्ट नाम डालेंगे, तो मैं यहाँ पे नाम डाल देता हूँ, ठीक। तो सबसे पहले हम उन्हीं का नाम डालते हैं जिसके नाम से गैस कनेक्शन अप्लाई करें, क्योंकि उनका भी नाम यहाँ पे इंक्लूड किया गया है, उनके जोड़ के जो है मैंने डाला है, तो उनका भी नाम आपको यहाँ पे ऐड करना है, ठीक। तो यहाँ पे उनका नाम डाल देते हैं। नाम डालने के बाद में लास्ट नेम में लास्ट नेम डाल देना है और मिडिल नेम कोई है तो मिडिल नेम डाल दीजिएगा, ठीक। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ में आपको डेट ऑफ बर्थ जो है डाल देना है, ठीक। डालने के बाद में यहाँ पे प्लीज सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, उनकी कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे उनका आधार नंबर डाल देंगे, ठीक। आधार नंबर डालने के बाद में जेंडर में वो मेल है तो मेल सेलेक्ट करेंगे, फीमेल है तो फीमेल, यानी कि अगर पुरुष है तो पुरुष सेलेक्ट करेंगे और महिला है तो महिला, तो यानी कि जिसके नाम से अप्लाई करेंगे तो फीमेल ही रहेगी, ठीक। उसके बाद में रिलेशनशिप में आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है सेल्फ, ठीक। उसके बाद में ऐड अटैचमेंट के ऊपर क्लिक करना है और चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके उनका आधार कार्ड जो है आपको क्या करना है, यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ओपन के ऊपर क्लिक करना है, ठीक। थोड़ा सा आप वेट करेंगे तो यहाँ पे जो है हाईलाइट होके आ जाएगा, जिसके बाद में आपको नीचे जाना है, सेव के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। जैसे आप सेव के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका जो है आ चुका है। अब ऐड मेंबर के ऊपर क्लिक करेंगे तो एक मेंबर की डिटेल आपकी ऐड हो जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक मेंबर ऐड हो गया। रिमूव करना चाहते तो यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं, ठीक। तो मैंने दो मेंबर वहाँ पे डाला था, यानी कि दो लोगों का नाम डाला था, तो यहाँ पे दूसरे कैंडिडेट का भी नाम यहाँ पे मैं डाल दे रहा हूँ, ठीक। तो यहाँ पे मैं दूसरे कैंडिडेट का भी नाम डाल दे रहा हूँ। डालने के बाद में उसकी भी डेट ऑफ बर्थ मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ, ठीक। उसका कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे जो भी है, ठीक। उसके बाद में आधार नंबर डालेंगे।
उसके बाद में यहाँ पे मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल, ठीक, मेल डाला। रिलेशनशिप में उनका हस्बैंड है तो ठीक, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, हस्बैंड सेलेक्ट करूँगा, ठीक, यहाँ पे मैं हस्बैंड, ठीक। तो रिलेशनशिप यानी कि जो आवेदक है जिसके नाम से गैस कनेक्शन कर रहे हैं उसके साथ जो भी आप फैमिली के मेंबर जोड़ रहे हैं उसके साथ क्या संबंध है वही संबंध यहाँ पे डालना है, ठीक। तो उनके पति हैं तो यहाँ पे मैं हस्बैंड डालूंगा। ऐड अटैचमेंट के ऊपर क्लिक करना है और आपको क्या करना है, उनका भी आधार कार्ड आपको यहाँ से जो है अपलोड कर देना है, ठीक। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लिया, थोड़ा सा वेट करेंगे, जिसके बाद में ये भी आधार कार्ड आपको सेव करने का ऑप्शन नीचे मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और इनका भी जो डॉक्यूमेंट है आप यहाँ से ऐड मेंबर के ऊपर क्लिक करके ऐड कर पाएंगे, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो लोगों का नाम यहाँ पे ऐड हो गया। तो मैंने फैमिली मेंबर में दो ही लोगों का नाम भी डाला था और यहाँ पे अगर आपके पास जैसे तीन चार पाँच जितने भी हैं राशन कार्ड के अट्ठारह साल प्लस वाले सभी के नाम आपको ऐड कर लेने हैं, ठीक। अगर आप जितने भी मेंबर आपने आगे सेलेक्ट किया है उससे कम मेंबर आप यहाँ पे ऐड करेंगे तो आपका फॉर्म आगे नहीं बढ़ेगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे सिंपल सा सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करिए, ठीक। जब यहाँ पे आने के बाद में जो इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था यहीं पे जो दो पॉइंट में गड़बड़ी हुई थी, नंबर एक तो यहाँ पे जो देख सकते हैं पीएनजी कस्टमर करके दिया है, यहाँ पे आपको टिक मार्क बिल्कुल भी नहीं लगाना, ठीक। उसके बाद में यहाँ पे अगर टिक मार्क लगाएंगे तो आपको हो सकता है सब्सिडी ना मिले, तो इसलिए आपको टिक मार्क नहीं लगाना है। और यहाँ पे कैश ट्रांसफर सेक्शन में यहाँ पे आपको जो है नो करना है, ठीक, यस नहीं करना है। अगर यस करेंगे तो आपको सब्सिडी नहीं मिलेगी, ठीक। जिन्होंने भी गलती से यस कर दिया है तो अपने एजेंसी से संपर्क करके बाद में सही करवा लीजिएगा, ठीक। तो यहाँ पे यस करने का मतलब ये हुआ कि आप जो है जो भी इसका रेट है आप उसे देने के लिए सक्षम हैं और आप अपनी सब्सिडी को नेशन बिल्डिंग एक्सरसाइज यानी कि राष्ट्र निर्माण हेतु अपनी सब्सिडी को डोनेट कर रहे हैं, दान दे रहे हैं, तो उस केस में जो है आप यहाँ पे अगर यस करते हैं तो आपको सब्सिडी नहीं मिलेगी, ठीक। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, नो करना है। अगर आपको सब्सिडी लेना है तो नो करना है, ठीक। इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे दो पॉइंट में ध्यान, यहाँ पे टिक मार्क नहीं लगाइएगा, यहाँ पे आपको नो के ऊपर क्लिक करिएगा, ठीक। उसके बाद में यहाँ पे दिया है do you want to submit, तो यहाँ पे आपको जो सब्सिडी मिलेगी आप किस बेस पे लेना चाहते हैं। अगर आप अकाउंट बेस पे लेना चाहते हैं तो बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे, जहां पर कि आपकी बैंक की डिटेल आ जाएगी। यहां पे आपको अपने यानी कि बैंक का जो चेकबुक है, कैंसिल्ड चेक आपको ऐड अटैचमेंट के ऊपर क्लिक करके अपलोड कर देना है। या फिर आधार बेस रखना चाहते हैं तो आधार डिटेल के ऊपर क्लिक करेंगे, ऐड अटैचमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे, चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको अपना आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। और क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पे आधार कार्ड आपका आ चुका है, ठीक। यहाँ पे फिर आपको ये बैंक वाली डिटेल नहीं देना है, देख सकते हैं बीच में आर लगा है, तो चाहे आप आधार बेस कर सकते हैं या फिर बैंक अकाउंट बेस कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद नीचे जाएंगे, यहाँ पे आपको राशन कार्ड का डिटेल अगर आपके पास है तो यहाँ पे डाल सकते हैं। इशू ऑफ स्टेट में यहाँ पे आपको अपने राज्य का नाम सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी राज्य से आपको राशन कार्ड जारी हुआ है, और उसका राशन कार्ड नंबर यहाँ पे डाल देना है, ठीक। तो यहाँ पे राशन कार्ड नंबर डाल देना है। और डालने के बाद में नीचे जाएंगे इनकम डिक्लेरेशन में, यहाँ पे अगर आपके पास पैन कार्ड है तो पैन कार्ड नंबर डालना है कंज्यूमर का और उसके सपोज का, ठीक, या यानी कि उसके पति का या फिर पिता का भी पैन कार्ड नंबर डाल सकते हैं। अगर नहीं है तो आप इसे खाली छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग अगर आपके पास है तो डाल दीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पे चेक बॉक्स पे टिक मार्क लगाइएगा, सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना, ठीक। जिसके बाद में ये वाला पेज आएगा जो कि लास्ट आपका है, यहाँ पे देख सकते हैं डिक्लेरेशन वाला पेज है। और यहाँ पे आने के बाद में आप स्क्रॉल करेंगे, नीचे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं चीज़ें जो दी गई दी गई हैं, आप इसे पढ़ भी सकते हैं। I accept के ऊपर क्लिक करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। जिसके बाद में जो आपका फॉर्म है, यानी कि जो उज्ज्वला योजना का इंडियन गैस का फॉर्म है, फाइनली सबमिट हो जाएगा। और उसके बाद में आपका एप्लीकेशन फॉर्म वेरीफाई किया जाएगा और जैसे ही आपको अप्रूव होता है तो गैस एजेंसी की तरफ से आपको कॉल करके फ़ोन करके बता दिया जाएगा और आपको एक फ्री में गैस कनेक्शन दिया जाएगा, जिसके बाद में आपको एक भरा हुआ सिलेंडर साथ ही एक चूल्हा जो है दिया जाएगा। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।